Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिबरेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। आज मैं बात करूंगा digestive enzymes के बारे में। ओवर द काउंटर आप बहुत सारे एंजाइम्स यूज करते हैं। कभी आप यूनि एंजाइम की गोली खाते हैं, कभी आप एरिस्टोजाइम का कैप्सूल खाते हैं, कभी आप ल्यूपिजाइम का कैप्सूल खाते हैं। बहुत सारे एंजाइम्स अवेलेबल होते हैं मार्केट में as over the counter drugs और आप उसे इस्तेमाल करते हैं। आज बदहजमी हो गई, आज मैं एक एंजाइम खा लेता हूं। इनफैक्ट बहुत सारे नॉन प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन या कुछ तरह की चीजें भी हैं जो आप एंजाइम समझ के खाते हैं। जैसे आप, आप हाजमोला खा लेते हैं, जो इस तरह की चीजें हैं ये वास्तव में एंजाइम का काम करते हैं ऐसा आप मानते हैं। आज मैं digestive enzymes को साइंटिफिकली एनालाइज करने की कोशिश करूंगा। Now look at the enzymes, ये वास्तव में क्या होते हैं? जो एंजाइम्स जितने हैं वो प्रोटीन होते हैं एंड इनका काम है कि आप जो भी खाना खाएं उसे डाइजेस्ट करें। इसका मतलब ये प्रोटीन है और ये आपके खाने के डाइजेशन का काम करते हैं। ये आपकी बॉडी में नेचुरली ही पाए जाते हैं। आपके जो इंटेस्टीन है, आपका लिवर है, आपका पेनक्रियाज है, ये इसे नेचुरली प्रोड्यूस करते हैं आपके लिए। तो आपका जो digestivesystem है उसमें एंजाइम्स नेचुरली पाए जाते हैं। अगर हम खाने की चीजें देखें तो उनमें भी एंजाइम्स पाए जाते हैं। जैसे पपाया है या पपीता है, पपीता में एंजाइम पाया जाता है जैसे पेपेन कहते हैं। Pineapple में एंजाइम्स पाए जाते हैं जैसे ब्रोमोलेन कहते हैं। तो इसलिए जो फूड्स हैं उनमें भी एंजाइम्स अवेलेबल होते हैं एंड मार्केट में एज सप्लीमेंट तो अवेलेबल होते ही हैं, जैसा मैंने आपसे पहले कहा। नाउ अगर हम टोटल एंजाइम्स को देखें तो ये चार ही कैटेगरी में आते हैं। Number one is the amylase, number second one is the lactase, number three is the lipase, number one is the I mean proteases. अगर हम देखें ध्यान से तो जो अमाइलेज है उसका काम है कि कार्बोहाइड्रेट्स को ब्रेक डाउन करे एंड डाइजेस्ट करे। जो लैक्टेज है उसका काम है कि आप जो दूध या डेयरी के प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं उनमें जो लैक्टोज है उसको ब्रेक डाउन करे और आप उसको इस्तेमाल कर पाएं। जो लाइपेज है उसका काम है कि जो आप फैट यूज करते हैं या खाते हैं उसको ब्रेक डाउन करे ताकि आपकी इंटेस्टाइन उसको यूटिलाइज कर पाए। तो अगर हम देखें ये मोटे-मोटे फंक्शंस हैं जो एंजाइम्स करते हैं आपके इंटेस्टाइन में। So these are the four groups जो एंजाइम्स आपकी बॉडी में होते हैं। नाउ क्या एंजाइम सभी को खाने चाहिए? शायद नहीं।
क्या एंजाइम्स डॉक्टर सभी को प्रिस्क्राइब करते हैं? शायद नहीं। जो एंजाइम्स हैं बहुत स्पेसिफिक कंडीशंस में प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। अगर आप ध्यान से देखें, अगर पेनक्रियाटाइटिस जैसी बीमारी है या क्रॉनिक पेनक्रियाटाइटिस है तो एंजाइम्स रिकमेंडेड किए जाते हैं। अगर पेनक्रियाटिक कैंसर है और पेनक्रियाटिक जूसेस नहीं बन पा रहे हैं तो जो पेनक्रियाटिक enzymes है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। एक सिस्टिक फाइब्रोसिस करके भी बीमारी है जो वास्तव में पेनक्रियास को इन्वॉल्व करती है, उसमें भी एंजाइम्स की जरूरत पड़ती है। लेकिन बहुत सारे डाइजेस्टिव इश्यूज ऐसे हैं जिनके लिए एंजाइम हम प्रिस्क्राइब करते हैं एज डॉक्टर्स, या आप ओवर द काउंटर्स यूटिलाइज करते हैं एंजाइम्स टू रिजॉल्व जो आपको सिम्टम्स आ रहे हैं। तो ऐसे ही देर आर सर्टेन डिजीजेस जैसे सीलिएक डिजीज है, क्रॉन्स डिजीज है, इरिटेबल बावल सिंड्रोम है, इसमें there are some anecdotal reports जो ये कहते हैं कि अगर आप एंजाइम्स यूज करते हैं तो इनमें सिम्टम्स रिलीफ होते हैं। इनफैक्ट कुछ करंट स्टडीज ये भी कहती हैं कि जो आर्थराइटिक पेन है या जो ज्वाइंट पेन है जिसमें कोई स्वेलिंग नहीं है, जो आर्थ्राल्जिया है या जो ज्वाइंट में पेन है, उसमें ये जो एंजाइम्स हैं ये शायद आपको हेल्प करते हैं। ऐसे ही जो मसल में सोरनेस होती है या मसल में एक टेंडरनेस होती है, उसमें शायद ये एंजाइम्स आपको हेल्प करते हैं। नाउ जो ओटीसी डाइजेस्टिव एंजाइम आपको फार्मेसी में मिलते हैं कि आप चले जाते हैं मेडिकल स्टोर पे, एक जरा यूनिएंजाइम की गोली दे दीजिए, एक आप लुपिजाइम का एक कैप्सूल दे दीजिए। आपको इस चीज को समझने की जरूरत है कि इन्हें किस, कैसे इस्तेमाल करना है, इनकी अलग-अलग जो आई मीन कंडीशन है उनकी क्या एफिकेसी है, क्या एक ही एंजाइम सभी में काम करता है, इनके क्या पोटेंशियल साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं आप जो उनको इस्तेमाल करते हैं, ऐसे ही इनके पोटेंशियल क्या इंटरेक्शंस हो सकते हैं दूसरी दवाइयों से। तो इसलिए एंजाइम्स आप ऐसे ही चले जाएं, मेडिकल स्टोर से ले लें, इनको खा लें, वो शायद जस्टिफाइड नहीं है। कैसे उनको इस्तेमाल करना है, किन कंडीशंस में इस्तेमाल करना है, इनके क्या पोटेंशियल साइड इफेक्ट हैं और इंटरेक्शन है, इनकी जानकारी आपको होनी चाहिए। नाउ अगर हम ध्यान से देखें तो हमारा जो DigestivESystem है वो वास्तव में दो मेन ऑर्गन्स हैं जहां से एंजाइम्स बनते हैं। डोमिनेंटली जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन या छोटी आंत होती है वो वास्तव में हमें एंजाइम्स बनाती है। इन पेनक्रियास इज द वन जो एंजाइम बनाते हैं। तो दो ये ऑर्गन्स हैं जो मेनली हमारी बॉडी में पेनक्रियास आई मीन एंजाइम्स बनाते हैं। और ये जो एंजाइम्स हैं इनका मेन काम इन्हीं तीन चीजों पर है। जो आप फैट्स खाएं उनको डाइजेस्ट करें, आप जो प्रोटीन खाएं उनको डाइजेस्ट करें, आप जो कार्बोहाइड्रेट्स खाएं उनको डाइजेस्ट करें। इसका मतलब जो एंजाइम्स हैं उनका काम है कि जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं like fats, proteins and carbohydrates उनको वास्तव में डाइजेस्ट करे ताकि आपके जो इंटेस्टीन है उनको एब्जॉर्ब करके आपकी बॉडी में लगा पाए। अगर ऐसा हो जाता है कि आपकी जो आई मीन DigestivESystem है उसमें ENZYMES की डेफिसिट है या enzymes up to the mark नहीं है या ENZYMES की कमी है, तो अल्टीमेटली आप होगा ये कि आप जो खाना खाते हैं उसके जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो प्रॉपर ब्रेकडाउन नहीं हो पाएंगे। अगर वो प्रॉपर ब्रेकडाउन नहीं हो पाएंगे तो एब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे, और एब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे तो आपकी जो बॉडी है उसको वो मिलेंगे नहीं और वो लेट्रिन के रास्ते से बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स निकल जाएंगे। ये जो इस तरह की सिचुएशन होती है कि आपने खाया लेकिन आपकी इंटेस्टाइन उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाया, ENZYMES की कमी के चलते जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो उनका ब्रेकडाउन नहीं हुआ और वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाए, ये जो पूरी की पूरी प्रॉब्लम है इसे कहते हैं मेल एब्जॉर्प्शन। तो जो मेल एब्जॉर्प्शन है वो ENZYMES की कमी के चलते डेवलप हो जाता है। इन आप जो खाते हैं उसका बहुत सारा I mean अंश आपकी लेट्रिन में निकल जाता है। नाउ जो मेल एब्जॉर्प्शन है उससे बहुत सारी न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी हो सकती है और ये बहुत अनकंफर्टेबल सिचुएशन पैदा कर सकती है, बहुत अनकंफर्टेबल सिम्टम्स पैदा कर सकती है। अगर ENZYMES की कमी है आपके इंटेस्टाइन के अंदर तो आपका पेट फूलेगा खाने के बाद, जिसे कहते हैं ब्लोटिंग। आप अगर ENZYMES की कमी है तो फ्लेचुलेंस होगा, आपको बहुत सारी गैस पास होगी, बिकॉज जो अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल है वो आपकी इंटेस्टाइन के अंदर है, वो फर्मेंट होगा तो गैस बनेगी एंड बहुत गैस पास होगी आपको। एब्डोमिनल क्रैम्प्स आएंगे या मरोड़े आएंगे, क्योंकि जो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब नहीं हुए हैं वो फर्मेंट होंगे तो मरोड़े जैसे दर्द आने चालू हो जाएंगे। ऐसे ही अगर ENZYMES डेफिसिट हैं तो इट इज क्वाइट पॉसिबल कि आपको डायरिया या लूज मोशन की टेंडेंसी हो जाए। तो अगर ENZYMES नहीं है तो मेल एब्जॉर्प्शन हुआ, और मेल एब्जॉर्प्शन हुआ तो ये अनकंफर्टेबल जो सिम्टम्स हैं वो अपीयर हो जाएंगे। तो इसलिए ENZYMES इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। लेकिन डाइजेशन के अलावा देर आर स्टडीज जो कहती हैं कि arthritis, autism and there are certain cancers जिसमें भी ये वास्तव में हेल्प करने की ताकत रखते हैं। नाउ अगर हम अवेलेबिलिटी को ध्यान से देखें ENZYMES की, तो एक तो प्रिस्क्रिप्शन से मिलते हैं, जो डॉक्टर आपको लिख के देगा कि ये एंजाइम इस डोज में इस तरीके से आपको खाना है, एक तो वो तरीका है। दूसरा ये है कि आप मेडिकल स्टोर चले जाते हैं and over the counter available होते हैं ENZYMES एंड आप उसको खरीद के खाते हैं, which may not be wrong, लेकिन कैसे खाना है ये आपकी जानकारी में होना चाहिए। नाउ आपको ये भी जानकारी में होना चाहिए कि अल्टीमेटली आप ये जो ओवर द काउंटर खरीदते हैं जो ENZYMES या प्रोडक्ट, ये आते कहां से हैं, ये बनते कैसे हैं, क्या ये फैक्ट्री से बनते हैं? ये जो इस तरह के ENZYMES हैं उसको आपको समझने की जरूरत है। जो पेनक्रियाटिक ENZYMES हैं या जो पेनक्रियास को सपोर्ट करने के लिए ENZYMES हैं, ये वास्तव में जो एनिमल्स हैं like pigs, cows and lambs, इनके पेनक्रियास से निकाले जाते हैं। जो पेनक्रियाटिक ENZYMES हैं by and large in animal sources से आते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं ENZYMES जो प्लांट सोर्सेज से आते हैं। जैसे मैंने पहले भी कहा कि जो ब्रोमेलिन है वो Pineapple से आता है, जो पेपेन है वो पपाया से आता है, जो लैक्टेज है वो बहुत सारा प्यूरिफाइड यीस्ट एंड फंगाई से आता है। तो देयर आर सर्टेन enzymes जो एनिमल सोर्सेज से आते हैं, but there are certain enzymes जो प्लांट सोर्स से भी आते हैं। और जब भी आप एंजाइम लेते हैं तो ऐसा कभी नहीं होता कि कोई एंजाइम आपने ओटीसी से लिया या आपने मेडिकल सोर्स से लिया तो उसमें कोई एक एंजाइम हो, ये हमेशा कॉम्बिनेशन होते हैं। कॉम्बिनेशन इन द सेंस कि इसमें कुछ प्रोटियोलिटिक ENZYMES होंगे लाइक ब्रोमेलिन एंड पेपेन जो वास्तव में प्रोटीन को करते हैं डाइजेस्ट, उसमें कुछ लाइपेज जैसी चीजें होंगी जो फैट को डाइजेस्ट करती हैं, कुछ अमाइलेज जैसी चीज होगी जो वास्तव में कार्बोहाइड्रेट्स को डाइजेस्ट करती हैं। तो यूजुअली जो आप ENZYMES मार्केट से लेते हैं और खाते हैं वो कॉम्बिनेशन होते हैं, सो that सभी मैक्रोन्यूट्रिएंट के ऊपर काम करके उसको एब्जॉर्ब करने की ये ताकत रखें। तो अगर हम ध्यान से देखें कि जो ENZYMES हैं उनका काम है कि जो भी हम खाना खाएं उसमें जो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं यानी फैट्स हैं, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, उनको डाइजेस्ट करें, उनको ब्रेक डाउन करें और वो उस तरह से बनाएं सो that हमारी इंटेस्टाइन उन्हें एब्जॉर्ब कर पाए। अगर ENZYMES किसी उसमें डेफिसिट हैं तो वास्तव में आपके जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो ब्रेक डाउन नहीं होंगे, एब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे, तो आपको मेल एब्जॉर्प्शन डेवलप होगा। और मेल एब्जॉर्प्शन डेवलप होगा तो बहुत सारे सिम्टम्स अपीयर होने लगेंगे, पेट फूलने लगेगा, पेट में दर्द आने लगेंगे, गुड़गुड़ होने लगेगी, लूज मोशन होने लगेंगे, मतलब इस तरह के सिम्टम्स आपको आना चालू हो जाएंगे, बहुत सारी गैस पास आपको होगी। तो इन सिम्टम्स को ठीक करने के लिए आपके पास में दो ही ऑप्शन है, या तो आप डॉक्टर को दिखाइए, इन उसको इन्वेस्टिगेट करा के क्या एंजाइम किस डोज में खाना है उसको जज करिए and use them. But there are certain OTC enzymes also जो अवेलेबल होते हैं मेडिकल स्टोर पर, उनको भी आप टेम्परेरीली यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर उनसे रिस्पॉन्स नहीं आता है तो आपको अपने डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। अगर digestive system enzymes का जो रोल है आपके डाइजेशन में, उसको समझने में ये वीडियो आपको हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.